Hello friends, welcome to your own channel. की क्लास में हम करने वाले हैं use of keep on. ऐसे सेंटेंस जो कि हर रोज़ हम अपनी लाइफ में यूज़ तो करते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि इनको इंग्लिश में हम कैसे बोलेंगे। गाइज इट्स वेरी ईजी, जब आपको पता चलेगा कि इनको हम कैसे बनाएंगे तो आप हर रोज़ इन सेंटेंस को इंग्लिश में बोलना स्टार्ट कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। फर्स्ट वन है, वो तो पढ़ता रहता है। ठीक है, जैसे हम बोलते हैं कि वो तो पढ़ता रहता है, जैसे कैसे बनाएंगे? He keeps on reading, he keeps on reading. He के साथ हमने Keep लगाया फर्स्ट फॉर्म, उसके साथ हमने एस या ई एस का यूज़ करना है। ठीक है, जब भी हम ही she it का यूज़ करेंगे, अगर हमारा सब्जेक्ट जो है ही she it है, तो उसके साथ हम फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस का यूज़ करेंगे। ही कीप्स ऑन रीडिंग, ठीक है, इस तरह से। नेक्स्ट है कि मैं पढ़ता रहता हूँ। ठीक है, I keep on reading. I के साथ हमने फर्स्ट फॉर्म का यूज़ किया। ठीक है, I keep on reading, first form plus I N G. ठीक है, Keep के साथ हम एस या ई एस नहीं लगाएंगे क्योंकि ये रूल नहीं है। नेक्स्ट है, बच्चे खेलते रहते हैं। Children keep on playing. Children ज़्यादा हैं इसलिए ये प्लूरल है। ठीक है, तो प्लूरल के साथ एस या ई एस नहीं आता, तो हम keep on का यूज़ करेंगे। Children keep on playing. Next है, अमन खेलता रहता है। अमन कीप्स ऑन प्लेइंग। अब अमन क्या है? थर्ड पर्सन है, तो थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ हम क्या लगाते हैं? एस या E S. Aman keeps on playing. ठीक है, नेक्स्ट है, वह 24 घंटे बोलता रहता है। ये सेंटेंस हम बहुत बार यूज़ करते हैं, वो तो 24 घंटे बोलता ही रहता है, तो हम इसको इंग्लिश में कैसे बनाएंगे? He keeps on speaking 24 hours. He keeps on speaking 24 hours. He के साथ हमने Keep लगाया और उसके साथ हमने एस का यूज़ किया, ही कीप्स ऑन। नेक्स्ट है, तुम 24 घंटे बोलते रहते हो। कैसे बनाएंगे? You keep on speaking 24 hours. You keep on speaking 24 hours. Next है use of kept on. Keep का ही पास्ट फॉर्म जो सेकंड फॉर्म है वो है kept ऑन। इसको हम यूज़ करते हैं जब पास्ट में कुछ होता रहता था, हम चलते रहे, लाइक जैसे हम कहीं गए हैं तो हम किसी को आकर बता रहे हैं, ठीक है, कि वहाँ तो हम चलते रहे, तो ये क्या हो गया? पास्ट। तो इसके लिए हम kept ऑन का यूज़ करेंगे। ठीक है, we kept on walking. First form के साथ हमने I N G का यूज़ किया है, वी kept ऑन वॉकिंग। मैं चलता रहा, आई kept ऑन वॉकिंग। ठीक है, I kept on walking. Next है, वह दौड़ता रहा।
He kept on running, he kept on running. तुम दौड़ते रहे, you kept on running, you kept on running. इस तरह से। नेक्स्ट है use of kept on plus V N G. मैं सोता रहा, ठीक है, कई बार होता है ना जैसे कि मेरे को तो जाना था लेकिन मैं तो सोता रहा, तो कैसे बनाएंगे? I kept on sleeping. It's very easy. ये छोटे छोटे सेंटेंस जब हम अपनी लाइफ में यूज़ करते हैं तो कॉन्फिडेंस बढ़ता चला जाता है, ठीक है। तुम सोते रहे, you kept on sleeping, you kept on sleeping. अब है keep on का यूज़ जब हम पास्ट की स्टोरी को दर्शाने के लिए करते हैं। जैसे मैं उसके घर जाता रहता था, कब जाता था? पास्ट में, पिछले दिनों में मैं जाता रहता था। I used to keep on going his house, I used to keep on going his house. मतलब पास्ट में जब कोई काम रेगुलर होता रहता था तो हम यूज टू के साथ keep on का यूज़ करेंगे, ठीक है। मैं खेलता रहता था, I used to keep on playing. कोई काम जब होता रहता था कॉन्टिन्यूली, ठीक है, तो उसमें हम क्या करेंगे? I used to keep on playing. Next है use to keep on, use keep on in future. मैं उसके घर जाता रहूँगा, मतलब कोई जो काम है वो कंटिन्यू होता रहेगा, ठीक है। I will keep on going his house, I will keep on going his house. हमने आई के साथ विल लगाया क्योंकि फ्यूचर का सेंटेंस है, ठीक है। उसके साथ keep on, first form I N G और अदर्स, अदर ऑब्जेक्ट, ठीक है। मैं पढ़ता रहूँगा, I will keep on studying, I will keep on studying. तो गाइज ये थे sentence, the use of keep on. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Stay blessed.